हेगाज स्वाक्ट एडिसन के एक और ने एपिसोड में स्वागत है क्या आपको पता है छीक रोकने से आपके सरीर में क्या हो सकते और छीक रोकने से आपकी पिर्टियू भी हो सकती है और क्या आपको पता है अगर आपके अंदर की सारी रक्त वैकाव को बाहर निकाल दिया और उन्हें जोड़ दिया जाए तो धर्टी के चार चक्कर यानि कि धर्टी को चार बार उससे लपटा जा सकता है ऐसे कुछ फ्रक्ट साज आप इस वीडियो में जानने वाले जो आपका दिमाग गुमा देगी इसलिए दिल थाम कर वेट यह फ्रक्ट नमबर टैन क्या आप हुआ है जिसकी वज़े से उसे यानि कि उस परवता रोई को असबलता ही मिलिए यानि कि मनुस्य उस परवत से चार गुना लंबी परवत पर चड़ सकते हैं लेकिन उस परवत पर नहीं चड़ सकते हैं वाकई में वहां पर कुछ तो आध्यात्मिक है फैक्ट नमबर जिस दुनिया में है जिसके पास कोई आर्मी नहीं है हम बात कर रहे हैं आइस्लैंड की सबसे शान्त देस्टों में से एक है कि और शांट देशको आर्मी की कोई भी जरुरत नहीं है Fact No.8 क्या आपको पता है आपका Heart यानि आपका दिल कितनी उच्चाई तक रक्त को यानि कि Blood को फेक सकता है जैसा कि आपको पता ही होगा कि हमारा दिल एक Pump की तरह कार्य करता है जिस परकास से जो पानी की मोटर होती है न उसी तरह तो या भी एक उसी तरह Blood को Circulate करता है सारे Organs के अंदर बैसता है लेकिन क्या आपको बता है अपना दिल कितनी उच्चाई तक रक्त को फेक सकता है तो अपना दिल जब इसको प्रेस करता है यानि कि प्रेसर मारता है Blood के उपर तो यह 30 फिट तक उच्चाई तक फेंच देख सकता है सोचिए एक पानी की मोटर जो हम गरों में यूज करते हैं वो भी 30 मीटर तक ने पहुंचीगी हमारा दिल कितना मजबूत होगा और उसके अंदर कितनी पड़ी मोटर होगी कोई मोटर नहीं है वस्दिल है लेकिन सोचिए फैक्ट नमबर सेवन क्या आपको बता है अस्टेलिया बारत से बढ़ा है हाँ आपको पता ही होगा क्योंकि अस्टेलिया बारत एक देश है लेकिन कितना बढ़ा है काफी बढ़ा है डाइगुना लगबग भारत से बढ़ा है लेकिन क्या आपको बताए बारत में जितने बच्चे एक साल में जनम लेते हैं अगर उन बच्चों को अस्टेलिया की पॉपुलेशन के साथ कंपेर किया जाए तो बच्चे जनम लेने वाले बच्चे अस्टेलिया की पर भी द्यान देना होगा है अगर ऐसे ही बढ़ता रहा ना तो हम चीन से कुछी दिनों के अंदर आगे निकल जाएंगे फैक्ट नमबर सेक्स हमारे बारत में आम तोर पर दार्मिक जगों पर भीड रहती है या फिर फिरी वाली जगों पर क्या आपको बता एक कुम मेला जो 12 साल के बार लगठा है इसी कुम मेले की बीड उपर आसमान से देखी जा सकती है 2011 में यह देखा गया उपर आसमान से जब होटो लिया गया यानकी इमेज ली गई तो पता चला कि कुम्ब की भीड इतनी ज़ादा होती है और इतनी बड़ी होती है कि उपर आस्मान से आराम से देखी जा सकती है वास्तों में मेरा देश मान है merak sir fakt no 5 क्या आपको बता है महिलाए अपने एक साल पूरी जिंद्धी का एक साल यह सचने में बीता देती है कि मैं कौन से कपड़े पर यानी कि यह सोचती रहती है यह वालिडरेस या यह वालिडरेस यवालिडरेस दलाने कि इतनी सोचे कि पूरा अगर जिंद्धी का अगर औ में कौन से कफड़े पिन वाक्तों में क्या आपको पता था फैक्ट नमबर फोर्ट से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखाए तो थेंक्यो सो मच अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको ऐसे रेंडम फैक्ट सबसे पहले मिल सके और दुनिया की आध्यात्मिक बाते आप सबसे पहले जान सके इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके साइड वाला बेल आइकन के बाद ओल जरूर प्रेस करिएगा फैक्ट नमबर फोर क्या आपको बताए अगर आप सारी रक्तवाईकव को बाहर निकाल दें यानि कि उन्हें बाहर निकाल कर जोड़ दिया जाए तो क्या आपको बताए वो इतनी लंबी है कि जो भूम अध्य रेखा है परत्वी की जो पीच की रेखा है वहां से चार चक आपको मिलते रहेंगे इस चैनल पर इसलिए सब्सक्राइब जरूर करिए कि फैक्ट नमबर थी यह हमारे बारदेश के लिए नहीं है लेकिन दूसरे देश तो करते ही है ऐसा तो आपको बताए कि टोईलेट के अंदर टोईलेट पेपर यूज किये जाते हैं और क्या आप को बताए इन्हीं टोईलेट पेपर के कारण मज एक दिन के अंदर 27,000 पेड काट दिये जाते हैं सोचिए सिरफ और टोईलेट पेपर के लिए 27,000 पेड तो हम जो रोज यह कोपी में लिखते हैं पेपर जो हमारे घर पर सुबह आता है और नजाने कितनी चीजे हम पेपर यूज करते हैं कितनी चीज़ों के लिए कुछ भी समान लाते हैं तो पेपर की एक पेकेट तो मलब सोचिए कितने पेडों को हम रोज काटते ही होंगे थोड़ा पेपर कम यूज करिए यह एक रिनुवेबल रिसोर्स है लेकिन इसका यह गलत फाइदा तो उठाने ही सकते परियावरन कुछी दिनों का महमान बन सकता अगर हम ऐसे ही पेपर्स को रिसोर्सेज को यूज करते रहें फैक नमर टू क्या आपको बताए वोईस यानि कि डवनी ज्यादा तेज हवा में जो अपनी यात्रा पूरी करती है या फिर पानी में आपका सवाब कमेंट बॉक् क्यों करते हम चार गुना तेज हवा से चार गुना तेज पानी के अंदर वह यात्रा करती है यानि कि आप अगर पतास मींटर के दायरे पर खड़े तो कुछ देर लगेगी सेकेंड का कुछ इस्सा लगेगा हम जब एर के अंतर यानि कि बिल्कुल पर्तु पर खड़े ले क्यों आपको अगर पता है तो साइंस में अगर आपने पढ़ रखा है तो अच्छी बात ने तो यह जब अपन बोलते हैं तो यह सामने वाले तक पहुंचता है सामने वाले के ये ड्रम तक पहुंचता है तो उसी दोरान ये vibration होता है और किसी वज़े से ये दूसरे के कान तक पहुंच पाता है तो क्या आपको बता था कि पानी में तेज आवाज यानि कि speed तेज होती है और हवा में कम होती है फेक्ट नमबर वन क्या आपने कभी छीक को रोकाए अगर हां तो आप बागय साली थे क्योंकि रोकना नहीं चाहिए छीक को अब क्यों नहीं रोकना चाहिए आपको बदा दूँ जब छीक आती है तो आपने भी देखा हुगा कि काफी बैंकर तरीके से एक आवाज यानि कि क किसी किसी के जादा होती है तो यह जब आती है तो काफी तेज हवा अपने साथ लेकर आती है अब इस हवा को अगर मापा जाए तो 120-160 किलोमेटर परती गंटा होगी सोच यह कितने तेज होगी जब आप पाइक पर 90 की स्पीड कर लेते हैं तो आप उड़ने लग जाते है अगर आप ऐसे कुदे तो कितने जोर से बीचे बढ़ेंगे ठीक अगर आप वैसे ही अगर लोगते हैं अपने छीक को तो यह इतना ही खतरनाक आपके सरीर के लिए हो सकता हो और हवा आपके सरीर के अंदर ही अपनी पूरी स्पीड के साथ टकरा सकती है और इस वजह से यही है कि जब आप 120-160 km परती गंटे के साथ से जब छीकते हैं तो वो कितने दूर तक का हमारे छीक के अंदर आए हुए गंड जा सकते हैं और किसी तूसरे व्यक्ति को इंफेक्शन कर सकते हैं